सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाएं स्वस्त निरोगी जीवन जीने के लिए सबसे पहले टिप्स पाएं नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल हेल्दी लाइट टिप्स में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इलाइची यानी काड़मम के बारे में जानेंगे इलाइची खाने के फाइदे हमें कितनी इलाइची का सेवन रोजाना करना चाहिए किन तरीकों से हम इसका सेवन रोजाना कर सकते हैं और अंत में जानेंगे वो कौन लोग हैं जिन्हें इसका सेवन कम अत्वा नहीं करना चाहिए लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले क्योंकि इस चैनल पे हम ऐसे ही हेल्ट रिलेटेड वीडियोस रेगुलरली डालते हैं और हाँ वीडियो को लाइक जरूर करे क्योंकि इस से हमें ऐसी ही इन्फॉर्मेटर वीडियोस बनाने की मोटिवेशन मिलती है तो चलिए बिना वक्त गवाई वीडियो शुरू करते हैं इनाईची जिसे हम अंग्रेजी में काजमम कहते हैं ये हर भारतिय किचन में पाए जाने वाला एक बेहनी स्वाद और सुगंद वर्धक मसाला है ज्यादा तर इसका इस्तिमाल खाने में स्वाद देने के लिए और माउट फ्रेशनर के तौर पर किया जाता है लेकिन प्राचिन काल से इसे एक आर्युवेदिक औस्धी के रूप में भी इस्तिमाल किया जाता है इसका कारण है कि इसके औजदिये गुन और इसमें मौजूद नियूट्रियंट्स जैसे आईरन, वाइटमिन सी, नियसन, रेबोफलेवन, पोटेशियम, मैगनेशियम और केल्शियम जैसे कि आप मेंसे बहुत से लोग जानते होंगे कि इलाइची दो तरह की होती है छोटी इलाइची और बड़ी इलाइची, बड़ी इलाइची का उपियोग ज्यादा तर खाने में खड़े मसाले के रूप में होता है या गरम मसाला का एक महत्तपून इंगरिडियन्ट है चोटी इलाइची का उपयोग लोग ज्यादा तर माउट फ्रेशनर और कई मिठाई और पकवान में मिठास, स्वाद और सुगंद देने के लिए करते हैं ये तो हो गई इलाइची की एक शौट इंट्रडक्शन अब हम जानते हैं इलाइची खाने के फाइदे पहला पाचन तंत्र मजबूत करें और भूख बढ़ाएं इलाइची पाचन सक्ति को मजबूत बनाने में बेहदी असरदार है इलाइची जलन, गैस, एसिडिती, खराप, पेट, कब्ज जैसी परिशानियों को दूर करता है यदि आप रोजाना खाने के बाद एक इलाइची खाने की आदत डालें तो आपको इन पाचन संबंधी समस्याओं से ज़रूर राहत मिलेगी एवं आपका पाचन भी अच्छा होगा साथ ही ऐसे लोगों के लिए भी फाइदेमंद हैं जिने भूप नहीं लगती हैं अध्यनयों में पाया गया है कि इलाइची भूप बढ़ाने में बेहद ही कारगर है दूसरा ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करें और दिल की रक्षा करें इलाइची एंटी ऑक्सिडेंट से भरपूर होती है और साथ ही इसमें मुत्रवर्धक फाइवर और पोटेशियम होता है जो कि आपके ब्लड प्रेशर यानि रक्त चाप को कंट्रोल करने में मदद करता ह इनी वजों से ब्लड प्रिशर केमरीज को इसका प्रियोग खाने के बाद जरूर करना चाहिए इलाइची में मैगनीशियम, पोटेशियम और कैलसियम जैसे खनीज पाए जाते हैं जो दिल की रक्षा करते हैं और हमारे शरीर में खून का संचालन सुचारू रूप से करते हैं इनी वजों से इलाइची दिल के लिए काफी अच्छा माना जाता है तीसरा शरीर डिटॉक्स करें Deoxification हमारे शरीर की ऐसी प्रक्रिया है जिस में हमारे शरीर के अंदर की गंदगी और विसैले पधार हमारे शरीर से बाहर निकलते हैं इलाइची में antimicrobial properties होते हैं जो शरीर से फानी कारिक bacteria को बाहर निकालने का काम करते हैं चौथा गले की समस्या को दूर करें सर्दी खरास और गले में दर्द जैसी समस्या में इलाइची एक बेहधी कारगर ओश दी है रोज सुभा उठने के साथ और रात को सोने से पहले यदि आप एक चोटी इलाइची को चबा चबा कर खाते हैं और साथ में गुनगुना पानी पीते हैं तो यकीन मानिए सिर्फ कुछ दिनों के प्रियोक से ही आपको इस समस्या से चुटकारा मिल जाएगा साथ ही यदि आप एक गायक हैं तब तो आपको इलाइची जरूर खाना चाहिए क्योंकि इलाइची के नियमित सेवन से आवाज सुरीली होती है पांच्वा मा पांसिक समस्या दूर करें और दिमाग तेज करें एक स्टडि के अनुसार मांसिक समस्या जैसे चिंता डिप्रेशन और तनाव में इलाइची बेहर्दी मददकार पाया गया है इलाइची चबान या इलाइची वाली चाई पीने से हमारे अंदर कुछ ऐसे होर्मुन्स का परिसाव होता है जो हमें इन समस्याओं में लाव देता है जिन लोगों को याद्यास्त की कमजोरी की समस्या है उनके लिए इलाइची बहुत ही मददगार है एक अध्यन के अनुसार इलाइची हमारे सीखने और याद्यास्त की छंता पर साकरात्मक प्रभाव डालता है हठा हिचकी शान्त करें इलाइची में कुछ ऐसे गुन होते हैं जो हिचकी की समस्या सही निजात दिलाते हैं इससे बंध करने के लिए आप एक इलाइची मुह में डालें और बस इसे चबाते रहें आप देखेंगे कि कुछ ही देर में आपकी हिच्की गायब हो जाएगी साथवा मूग की समस्या को दूर करे इलाइची में मौझूद anti-microbial properties मूग की समस्या जैसे सांसों में बद्बू, संक्रमन, अलसर से बचाता है खास कर मूग की बद्बू को दूर करने के लिए आप इलाइची के साथ स्वाफ का भी इस्तमाल कर सकते हैं आठमा फेफडों को मजबूत करें छोटी इलाइची आपके लंग्स यानी फेफडों के लिए भी उतना ही अच्छा माना जाता है या फेफडों में ब्लड सर्क्लेशन को बहतर करता है और एक अध्यन के अनुसार सान संबंधी समस्याओं जैसे ब्रॉंकाइटेस और अस्थमा में भी इलाइची बेहधी कारगर पाया गया है चलिए ये तो हो गई इलाइची के फाइदों की बात अब हम जानते हैं कि हमें कितनी इलाइची का सेवन रोजाना करनी चाहिए कई स्टडीज और रिसर्च के अनुसार हमें रोजाना ज्यादा से ज्यादा 500 मिलिग्राम तक इलाइची का सेवन करना चाहिए अगर आसान भासा में कहें तो हमें दिन भर में दो सेतीन लाइची से ज्यादा नहीं खाना चाहिए क्योंकि इसके ज्यादा सेवन करने से स्किन संबंदी समस्या या गॉल ब्लेडर में स्टोन होने का खत्रा होता है कैसे करें लैची का सेवन इसका सेवन आप खाने में डाल कर सकते हैं आप इसे ऐसे ही चबा चबा कर खा सकते हैं और बारीक पीसकर चाय या दूद में डाल के पी सकते हैं या अन्य स्वादिस्ट पकवानों और मिठाईयों में डाल कर इसका उप्योग कर सकते हैं चेतावनी के तौर पर कुछ लोग जीने इनका सेवन कम या बिल्कुल नहीं करना चाहिए, वो हैं गर्वती या स्तनपान करने वाली महिलाएं, अधिक मात्रा में लेजी खाने से गर्वपात होने का खत्रा बढ़ सकता है, ऐसे लोग जीने पत्री की शिकायत है या ऐसे किसके ने अलर्जी है,